हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ question paper number 2 from Gala subject economics class 12। दोस्त लोग, सेशन बिल्कुल भी बोरिंग नहीं होगा, आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। मज़े करते करते हम पढ़ाई कर लेंगे, सही है, बिल्कुल सही है। सभी लोगों को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जितने भी लोग गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जितने भी लोग हैं सबको गुड इवनिंग। चलो तो यार, अगर आप पास होना चाहते हो ना तो आसानी से पास हो जाओगे इन पेपर्स की मदद से। मैं आपको सेक्शन ए की पूरी तैयारी करा रही हूँ और सेक्शन बी की भी, मतलब कि 30 नंबर की तैयारी तो करा रही हूँ। और अगर सारे पेपर्स देखोगे ना यार तो 30 में से 30 नंबर तो तुम्हारे पक्के होने ही वाले हैं, चाहे तुम्हें पास होना है, चाहे तुमको 80 लाना है, चाहे तुमको 90 लाना है, 30 में 30 नंबर तुम्हारे पक्के होंगे अगर तुम सारे पेपर्स देखोगे तो। एंड मैं तुम्हारे कुछ स्पेशल क्लासेस भी लूँगी, यही यूट्यूब पर ही होंगे। फिर हमारे 30 में 30 नंबर तो कोई रोक ही नहीं सकता है, बिकॉज यहाँ पर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है और अपने को सीधा आंसर लिखना होता है। तो ऐसा नहीं होता है कि तुम्हारे आधे नंबर कटने ही कटने हैं, जैसे 5 मार्कर में होता है, 3 मार्कर में होता है कि कितना भी अच्छा लिख दो तुम्हारे को पूरे मार्क नहीं मिलते। सो, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता है, इसमें आप चाहो तो आसानी से 30 में 30 ला सकते हो। तो उसकी हम पूरी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। चलो शुरू करें क्या? चलो एकदम शुरू करते हैं, पूरे जोश के साथ शुरू करते हैं। सेशन जैसे ही एंड हो जाए कमेंट करके मुझे बताना कि तुम्हारा कितना आंसर राइट हुआ। और हाँ, मेरे साथ साथ तुमको भी करना है, live chat is all yours, ठीक है। वहाँ आपका फ़ायदा उठाओ, वहाँ पर आंसर लिखो। चलो first, for which type of distribution a diagram is drawn. So कब तुम डायग्राम ड्रॉ करोगे? तो जब डेटा तुम्हारे को डिस्क्रीट या डिसकंटिन्यूअस फॉर्म में दिया हो तब तुम डायग्राम बनाते हो, ठीक है, याद कर लेना। और ग्राफ कब बनाते हो? जब डेटा कंटिन्यूअस फॉर्म में दिया हो। याद करने का तरीका बताऊं? डी डी दीदी <laughs> दीदी डायग्राम तो डिस्क्रीट या डिसकंटिन्यूअस, और बचा क्या? कंटिन्यूअस। तो कंटिन्यूअस किसके लिए हम बनाते हैं? ग्राफ के लिए बनाते हैं। याद हो गया? दीदी याद रखना है तुमको, डायग्राम डिस्क्रीट, बस दूसरा तो अपने आप याद हो जाना है, ग्राफ कंटिन्यूअस। चलो सो ये आंसर है। Second, what is change in economic growth. कब तुम ऐसा कहोगे कि इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है? जब नेशनल इनकम बढ़ेगा तब, ठीक है। तीसरा, come on write in the chat box, इसका आंसर लिखो। कौन फर्स्ट आया, कौन फर्स्ट आया लिखो तो, कौन फर्स्ट आया?
अरे ये नहीं पूछा हाँ कि तुम्हारे क्लास में कौन फर्स्ट आया, <laughs> वो नहीं पूछा। चलो कौन फर्स्ट आया भैया एच डी आई में? एच डी आई में फर्स्ट है Norway. Fourth, who gave the definition inflation is said to occur when monetary income rises faster than real income? Inflation का ये वाला डेफिनेशन जो यहाँ लिखा है वो किसने दिया था? कीनिस, नाम गजब है, कीनिस ने दिया था, ठीक है, याद रखना। कीनिस, चाबी, चाबी वाला, क्या बड़ा अजीब नाम है, भारत में ऐसे सब नाम कहाँ देखने मिलता है। चलो आगे बढ़ते हैं। पांचवा, what is the meaning of the word bank as per Sanskrit language? Sanskrit में बैंक को क्या कहा जाता है, मतलब बैंक का मतलब क्या होता है? अगर तुम्हें संस्कृत नहीं आता है यार तो भी तुम्हें बताना होगा। Amount of capital. What is the rate at which RBI borrows fund for very short term for the commercial bank? Reverse repo rate. जब आरबीआई कमर्शियल बैंक से पैसा लेती है तो उसे हम कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। जब कमर्शियल बैंक आरबीआई से पैसा लेती है तो उसे हम कहते हैं रेपो रेट, ठीक है। कमर्शियल बैंक जब पैसा लेगी आरबीआई से तो उसे कहा जाता है रेपो रेट। जब आरबीआई, यहाँ देखो ना काम उल्टा हो रहा है ना, आरबीआई इतनी बड़ी बैंक और कमर्शियल बैंक से पैसा ले रही है तो क्या होगा आंसर? रिवर्स रेपो रेट। काम उल्टा हो रहा है तो reverse repo rate. Seventh, in 2014 what was the life expectancy in India? 2014 में लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितना था? 68 ईयर्स था। Eight, according to an estimate of Tendulkar committee what was the percentage of absolute poverty in India in the year 2011 and 12? So क्या आएगा answer? Write in the chat box. 21.9%। Okay चलो अब आगे बढ़ते हैं। Which day has been declared by government as employment day? बताओ मुझे ज़रा, देखते हैं किसको आता है। चैट बॉक्स। आंसर आएगा सेकेंड फेब। फेब में बहुत कुछ आता है ना, वो सब तुम्हारे को याद रहता है, तो इसका भी नाम ज़रा ऐड कर दो एग्ज़ाम तक, इसको भी याद रखना कि सेकेंड फरवरी को एम्प्लॉयमेंट डे आता है, ठीक है, याद कर लेना थोड़ा, एग्ज़ाम तक तो याद रखना। दसवां देखो, according to PC Mahalanobis how many persons can be employed in agriculture and industrial sector respectively by investing rupee one crore in each sector. पहले इसका आंसर बताती हूँ फिर समझाती हूँ। तो देखो चालीस हज़ार एंड फाइव हंड्रेड। सो ये जो नाम दिया हुआ है ना इस महान इंसान का, ये क्या कहते हैं कि अगर तुम एग्रीकल्चर सेक्टर में एक करोड़ रुपया लगाओगे तो तुम चालीस हज़ार लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे पाओगे, और अगर तुम इंडस्ट्रियल सेक्टर में एक करोड़ लगाओगे तो तुम केवल पाँच सौ लोगों को ही एम्प्लॉयमेंट दे पाओगे। तो राइट आंसर है चालीस हज़ार एंड पाँच सौ। एग्रीकल्चर पहले आया तो मैंने क्या बोला, एग्रीकल्चर में एक करोड़ लगाओगे तो कितने लोगों को मिलेगी रोजगारी?
चालीस हज़ार लोगों को। और फिर आया इंडस्ट्रियल सेक्टर, तो उसका क्या बताया मैंने? पाँच सौ, तो इसलिए आंसर आएगा चालीस हज़ार एंड पाँच सौ। Fine. Eleventh, what is the rank of India in the world from population point of view? हमारे इंडिया का क्या रैंक है बोलो पॉपुलेशन में? यार राइट आंसर का तो दिख नहीं रहा है ऑप्शन, फर्स्ट का ऑप्शन नहीं दिख रहा है मेरे को। अपने इंडिया फर्स्ट पे है ना? हम्म? <laughs> फर्स्ट पे नहीं है, सेकंड पे है। Okay, twelfth, what is balance of trade? Balance of merchandise trade is the answer. Let's move. What was the proportion of employment in industries in 2011 and 12? Industries से अपने को कितना एम्प्लॉयमेंट मिलता था 2011 और 2012 में? तो ये देखो लास्ट ईयर पूछा गया है, आंसर है 24.3%। ठीक है। Fourteenth, which among the following developed country is not an industrial country? इन चारों कंट्रीज में से कौन सी कंट्री इंडस्ट्रियल कंट्री नहीं है? बताओ जा, बताओ तो जरा बताओ। Saudi Arabia. Fifteenth, in which year was economic reforms introduce in India? Very easy, 1991। चलो डन। अब बढ़े आगे राम प्यारे लोग और राम प्यारी लोग, dear girls and boys. Okay, section B, answer in one और two sentence. What is meant by graph? Graph मतलब क्या होता है? A representation of observable data by a way of picture is called graph. For which type of data a diagram is drawn? यार तुमको अभी एक ट्रिक बताया था ना एमसीक्यू में, अब तुम मुझे बताओ कौन से टाइप के डेटा के लिए डायग्राम बनाया जाता है? डिस्क्रीट बताया था ना दीदी करके, discrete. Okay, 18, give the meaning of economic development. Economic development का मतलब क्या होता है? So economic development is a continuous process to achieve economic wellbeing. Economic development एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है और ये हम क्यों करते हैं? ताकि हमारे देश की तरक्की हो। ठीक है, okay. 19, give the meaning of commercial bank. Commercial bank मतलब क्या होता है? सो, बात करूँ तो कमर्शियल बैंक भी एक बैंक ही होता है, लेकिन ये लोग प्रॉफिट के लिए काम करते हैं। A commercial bank is a bank which provides banking services for profit. Clear? 20, give the name of the first bank established in the world. सबसे पहला बैंक बताओ तो, सबसे पहला बैंक कौन सा बैंक है? कोटक महिंद्रा बैंक। <laughs> Bank of Barcelona. Give the meaning of relative poverty. Relative poverty का मतलब बताओ। So income inequality exist in different section of society, it is called relative poverty. मतलब कि हमारी जो सोसाइटी है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इनकम इनइक्वालिटी है। किसी लोग की इनकम पाँच लाख है तो किसी लोग की इनकम पाँच हज़ार है, इतना ज़्यादा इनइक्वालिटी है इनकम में, तो इसी को रिलेटिव पॉवर्टी कहा जाता है। तो वो बंदा जिसकी इनकम पाँच हज़ार है वो उस बंदे से जिसकी इनकम पाँच करोड़ है या पाँच लाख है उससे रिलेटिव पुअर है, ठीक है। Give the meaning of disguised unemployment. Disguised unemployment का मतलब क्या होता है? सो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट पहले इंग्लिश में बताती हूँ फिर इसका मतलब समझाती हूँ। सो एट नहीं नहीं मैं पहले इसका मतलब ही समझा देती हूँ, पूरा ही साफ करो। हम्म, पेन, मुझे पेन चेंज करने में बहुत मज़ा आता है। सो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या होता है? तो समझ लो कि एक खेत है और वहाँ पर तीन लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। अब दो लोग और आ गए वहाँ पर, दो लोग और आ गए, ये दो लोग और आ गए, तो भी पता है ये जब तीन लोग थे ना तो भी ये लोग मिल के दस किलो उगाते थे, ये दो लोग आ गए ना तो भी मिला जुला के दस किलो ही उग रहा है। मतलब कि बोलूँ तो इन दोनों को हम हटा भी देना तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है हमारे प्रोडक्शन को, हमारा प्रोडक्शन उतना ही होने वाला है। वो जो दो लोग हैं ना वो एक्स्ट्रा में हैं, तो इसी इन्हीं सब लोग को हम डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं, इन सब लोग को हम डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड कहते हैं, इस सिचुएशन को हम डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। So at a certain level of technology, नहीं नहीं ये नहीं आएगा, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे यार, तुम लोग आई आई टी एंस हो यार, मुझे थोड़ा सिखाओ English, how to speak English. So tell me what do you mean by disguised unemployment? If too many persons are employed at a certain level of technology, मतलब बहुत सारे लोग एम्प्लॉयड है। If too many persons are employed at a certain level of technology and even when some persons are removed, there is no changes seen in production. It is called disguised unemployment. Fine. Chalo, now I, I hope you are clear. Okay. 23. What was the female population per thousand males in Gujarat? So कितनी females थी? 9, 1, 8. Okay. 24th, how much is the contribution of agriculture in export income of India? So the contribution is सत्तर प्रतिशत, <laughs> 70%. Why India has been an agriculture nation? India को हम एग्रीकल्चरल नेशन क्यों कहते हैं? Because nowadays also many people in India are engaged in agriculture. That is why India is called as agricultural nation.
Twenty six, what is meant by international trade? International trade का मतलब क्या होता है? जब हमारा भारत अमेरिका से सामान खरीदता है उसी को हम इंटरनेशनल ट्रेड कहते हैं। It was just an example. What do you actually mean by international trade? So when the trade occurs across the geographical boundaries of a country, it is called international trade. ठीक है, जब हमारे ज्योग्राफिकल बाउंड्री के बाहर ट्रेड होता है तो हम उसे इंटरनेशनल ट्रेड कहते हैं। ओके, चलो, what is division? Let me change my pen again. I love changing pens. What is division of labour and specialization? Division of labour और स्पेशलाइजेशन का मतलब क्या होता है? तो देखो, हमारे बिजनेस यूनिट में या हमारे इंडस्ट्रीज़ में बहुत सारे काम होते हैं, तो हम क्या करते हैं, जो लेबर जिस काम को करने में परफेक्ट है हम उसको वही काम देंगे, सो रिज़ल्ट हमारे को बेस्ट मिलेगा ना। So that is only called division of labour and specialization. ठीक है, we, uh, there are lot of activities available in our industry, in our industrial unit. So we divide that work and we provide it to our labor as per their efficiency. So that is only called division of labor and specialization. मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ, समझाने पे ज़्यादा फोकस करो, बना के आप लिख सकते हो। 28, what is medium scale industries? Medium scale industries मतलब क्या? सो, जहाँ पर इन्वेस्टमेंट 5 करोड़ से ज़्यादा बट 10 करोड़ से कम हो, where the investment is more than 5 crore but less than 10 crore is called medium scale industry. Okay, what is special economic zone? Special economic zone का मतलब क्या होता है? So special economic zones are some area, actually वो कुछ एरिया होते हैं जहाँ का रूल्स और रेगुलेशन बहुत अलग होता है और वहाँ पर टैक्स भी नहीं लगता है। So special economic zones are tax free areas where economic laws are different, जहाँ पर इकोनॉमिक कानून एकदम अलग ही है। Last, what are the factors of region based migration? तो there are two factors, push factors and, come on बता दो मुझे, push factors and write in the chat box, pull factors. Okay, push factors and pull factors, fine. Okay, now let us discuss section number C. चलो देखते हैं कौन सा क्वेश्चन कौन से चैप्टर से है। State the important aspects to be considered while drawing a bar diagram. It is from chapter number 1. It is also from chapter number 1. It is from chapter number 2, chapter 2, chapter 3, chapter 3, non-monetary function, chapter number 4. Give the meaning of statutory liquidity ratio, chapter number 4. What is the measure, chapter number 5, poverty, income concept of poverty, chapter number 5.
ये है हमारा chapter number 6, unemployment. When and with what was Pandit Deendayal Upadhyay Shramjeevi Jayate Yojana was started? It is also from chapter number 6, unemployment. Write a short note on exchange rate, chapter number, come on tell me, बताओ। 9, इंटरनल ट्रेड है ना। चलो फोर्टी फोर्थ वाला देखो, ये कौन से चैप्टर का है? चैप्टर नंबर 9। कितना मज़ा आता है चैप्टर बताने में भी। What is mean by small scale industry, chapter number 10। अहिया लिख, चलो अहिया लिखी दो। Forty six, state the type of industry on the basis of investment size, chapter 10। Done, देख लो अच्छे से। Okay, let's now discuss section D. So forty seventh वाला देखो, explain the uses of internet technology in the study of economics. Very important question यार, ये मैंने बहुत सारे पेपर्स में देखे। चैप्टर नंबर 1 का है, इसे पढ़ना ज़रूर से। Okay, 48, explain in brief the limitation of P Q L I, chapter number 2। Discuss growth rate of, okay sorry chapter 2 का ही है। Explain social reason of poverty, this is also very important. See March 19 में ये पूछा गया है। 51, explain the nature of poverty, again chapter number 5। 52, explain any 3 measures to control population in India, chapter number 7, population. Low productivity in agriculture, of course chapter number 8, agriculture. Difference between current account and capital account, chapter number 9, again 55, chapter number 9. Fine, चलो आगे बढ़ रहे हैं। Explain any 5 matters about importance of industries, chapter number 11. Now section E, barter system, chapter number 3. देखो ये जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत टाइम पूछा गया है और ये बहुत इजी भी है, ठीक है, तुम इजीली इसको याद कर सकते हो। 58 वाला देखो, give the information about MNREGA, so un-, unemployment वाला chapter 6। Define the term death rate and what are the reasons of low death rate. So population वाला चैप्टर का है ये, ये है chapter number 8, agriculture sector. Give the meaning of urbanisation, chapter number 11। Give the meaning of migration, chapter number अरे 11 only.
ओके, एट लास्ट देखो यहाँ पर आपको ग्राफ पूछा जाता है ना, सो यहाँ पर एक बार डायग्राम के लिए आपको पूछा गया है। सिंपली बार डायग्राम बना के एंड एनालिसिस करना है कि थोड़ा बहुत उसके बारे में लिखना है, मतलब कि। एंड अगर ब्लाइंड स्टूडेंट है so they have to do only analysis. And ये जो मार्क्स है यार फ्री के हैं, only you have to make bar diagram which you can make easily, right. This is very easy, पाँच मार्क्स फ्री के हैं, ये तो मिल जाते हैं, अच्छे से बनाओगे तो एकदम मिल जाएंगे। और यार बस पेपर सॉल्व भी हो गया। Let me change my colour again, which is your favourite colour, let's see. Okay, so thank you so much for watching. और यहाँ पर हमारा ये पेपर सेट नंबर 2 भी कंप्लीट हो गया है। कल मैं वापस से आऊँगी पेपर सेट नंबर 3 के साथ। तब तक ले बाय, टाटा, आओ जो। और एक मिनट, अभी तक सेशन लाइक नहीं करा है तो सेशन को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, और हाँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करा करो ताकि मेरा भी जोश और भी हाई रहे आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। Bye bye.